खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 News और मैं हूं आपके साथ दीपक। भारत में उनसठ चीनी ऐप पर प्रतिबंध के बाद कई लोगों की नौकरियों पर तलवार लटक रही है। क्या ये ऐप कंपनियां अपने सैकड़ों कर्मचारियों को निकाल तो नहीं देगी? क्या इन कर्मचारियों को वेतन मिलेगा? ऐसे तमाम सवालों को लेकर कर्मचारियों के मन में डर बैठा हुआ है। उनसठ Chinese App को बंद करने के फैसले के साथ ही लोगों में खुशी तो है, लेकिन उन लोगों की नौकरी पर भी संकट के बादल छा गए हैं जो india में इन ऐप कंपनियों में काम करते हैं। साइबर सिटी गुरुग्राम में tik tok के साथ ही UC News का ऑफिस भी है। दोनों ही कंपनियों के अलग-अलग ऑफिस में करीबन 800 कर्मचारी काम करते हैं, जो कि delhi सहित एनसीआर के अलग-अलग शहरों से आते हैं। ये दोनों ही ऐप काफी फेमस थे। शहर से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों तक लोग इन ऐप्स का इस्तेमाल कर रहे थे। ऐसे में इन ऐप का बंद हो जाना कर्मचारियों के मन में सैलरी ना आने और छंटनी होने का डर पैदा कर रहा है। Chinese App कंपनियों को बंद करने के फैसले के साथ ही tik tok ने अपने कर्मचारियों को काम करने के लिए उसी दिन से मना कर दिया था, लेकिन अभी तक किसी कर्मचारी को निकाला नहीं गया है। कंपनी के सभी कर्मचारियों को होल्ड पर रखा गया है। गुड़गांव ऑफिस में काम करने वाले एक कर्मचारी का कहना है कि कंपनी की ओर से उन्हें आश्वासन दिया गया है कि इस बारे में अभी भारत सरकार से बात की जा रही है। जल्द ही सब कुछ ठीक होने के बाद दोबारा से कर्मचारियों को रख लिया जाएगा। तब तक सभी कर्मचारियों को घर रहने की सलाह दी गई है। Chinese ऐप्स को बंद करने के फैसले के साथ ही किस तरह से कर्मचारियों की ज्वाइनिंग रोक दी गई, बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जल्द लौटते हैं।
Ashirwad nursing home heart and diabetes centre सभी आधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण world class multi speciality nursing home, 24 hours emergency services and helping staff. 18 वर्षों से ग्राहकों की सेवा में उपलब्ध डॉक्टर प्रमोद तोमर द्वारा संचालित विकास नगर का सर्वश्रेष्ठ नर्सिंग होम, जहां हर बीमारी का होता है सफल इलाज, वो भी अफोर्डेबल फीस में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। जैसे ही सरकार ने Chinese ऐप्स को बैन करने का फैसला लिया, वैसे ही कर्मचारियों की ज्वाइनिंग पर रोक लगा दी गई। tik tok में काम करने वाले एक कर्मचारी का कहना है कि tik tok की बढ़ती लोकप्रियता को देखते हुए यहां पर ज़्यादा से ज़्यादा कर्मचारियों को बीते छह महीनों में ज्वाइनिंग दी जा रही थी। लॉकडाउन के दौरान भी जहां कई कंपनियां नुकसान में चल रही थी, तो tik tok का मार्केट परवान पर था। ऐसे में लॉकडाउन के दौरान भी ऑनलाइन प्रोसेस के साथ इस कंपनी में नई ज्वाइनिंग करवाई जा रही थी। जिन कर्मचारियों को जुलाई में जॉब ज्वाइन करनी थी, उनकी इस प्रक्रिया को टाल दिया गया है। इनमें कुछ कर्मचारी UC News से tik tok के लिए चयनित किए गए थे। इन कंपनियों की ओर से महीने की पहली तारीख के आसपास ही कर्मचारियों को सैलरी दे दी जाती है। ऐसे में मई तक तो सैलरी समय पर आती रही, लेकिन जून की सैलरी को लेकर अभी भी कर्मचारियों के मन में डर बना हुआ है। उनके मन में एक डर सैलरी आने को लेकर बैठा हुआ है, तो दूसरा डर यह है कि ऑफिस बंद ना हो जाए। खबरों के मामले में UC News को पढ़ने वाले लोगों की तादाद भी काफी संख्या में हैं, लेकिन भारत सरकार के फैसले के बाद नया कंटेंट UC News के पास नहीं आया है। सरहोल में UC News के एक कर्मचारी का कहना है कि पुरानी खबरों को ही नए अपडेट के साथ वो इन दिनों अपलोड कर रहे हैं, जिसे अभी भी रीचेक किया जा रहा है। अभी कोई नया कंटेंट अपलोड नहीं किया जा रहा। यहाँ के सभी कर्मचारी अपने शिफ्ट के अनुसार ही घर रहकर ही काम कर रहे हैं। फिलहाल यहाँ से भी किसी कर्मचारी को अभी नहीं निकाला गया है। लॉकडाउन के दौरान UC News में कुछ लोगों की छटनी की गई है। वहीं कई लोग खुद ही छोड़कर अन्य Chinese App में चले गए थे, लेकिन सरकार के फैसले के बाद अभी तक किसी को हटाया नहीं गया। इसके साथ ही अब कर्मचारियों को फिर से छटनी होने का डर सता रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।